बाल गनेशा और राक्षुस चलो वीना, हम जाकर नदी से पानी लेकर आते हैं हाँ भैया, रुको, मैं भी आती हूँ और साथ चलते हुए थोड़े से कपड़े भी ले लेती हूँ नदी पर धोकर वही पे सुखा देंगे ठीक है, दोनों मिलकर कपड़े भी धोलेंगे और आते वक्त नदी से पानी भी लेकर आएंगे हम नदी पर जा रहे हैं, अपना ख्यार रखना गनेशा भैया, कपड़े तो धुल गए, अब इन कपड़ों को मैं इन पत्थरों पे सूखने के लिए डाल देती हूँ भाया, मुझे बहुत भूग लगी है चलो थोड़ा सा आगे चलते हैं, देखते हैं, खाने के लिए अगर कुछ मिल जाए तो यहाँ पर तो कुछ जादा फल दिखाई ही नहीं दे रहे हैं हमें खाने के लिए फल कब मिलेंगे? बहुत भूग लगी है चल चल के पैर भी दुखने लगे हैं, और धूपी कितनी तेज है बस हम पहुची गए, वो देखो, वहाँ पर एक छोटा सा तालाब है उसके आस पास कोई ना कोई फल का पेड़ तो जरूर होगा वीना, अब क्या यही बैठने का इलादा है? हमें यहाँ से जल से जल वापस भी जाना है भाईया, रुको ना कुछ देर, मैं बहुत ठक गई हूँ भाईया, जल्दी उठो, ये देखो शाम हो गई है, अंधिरा भी होने को आया अब हम घर कैसे जाएंगे? अरे, उसमें क्या है? जैसे हम आये थे, वैसे ही वापस भी चले जाएंगे पर अंधिरे में हमें रास्ता कैसे पता चलेगा? चलो, देखते हैं कि हम अंधिरे में कैसे जा सकते हैं भाईया, हम काफी अंधर तक चले आये हैं और अब हमें वापस जाने का रास्ता भी नहीं मिल रहा क्या हम रास्ता भटक गए हैं? हाँ वीना मुझे भी ऐसा ही लग रहा है लेकिन रास्ता तो यही है जब हम सुभे आये थे तो यह रास्ता कुछ अलग दिख रहा था अब अंधेरे में ये रास्ता कुछ अलग दिख रहा है यही तो एक रास्ता था भईया मुझे थोड़ा डर लग रहा है यहां आसपास किसी का घर है क्या? इसमें डरने की क्या बात है वीना मैं साथ में हूना हम रास्ता ढून धिलेंगे क्या आज रात हम किसी के घर में रुख सकते हैं? कौन हमें रहने देगा वीना? पूछ कर तो देखो भईया आसपास देखो कहीं उजाला दिख रहा है क्या? अगर यहां आसपास कोई रहता होगा तो आज की रात हम लोग उनी के घर रह जाएंगे यहां पर बहुत आवाजे भी आ रही है क्या पता आसपास कोई जानवर या कोई प्राणी या पक्षी हो? हम तो इतने छोटे हैं भला उनसे मुकाबला कैसे कर पाएंगे? वो देखो वहां दूरी पर थोड़ा सा उजाला दिखाई दे रहा है चलो चल कर देखते हैं तुम यहीं रूखो मैं अंदर जाकर देखकर आता हूँ कोई है? शायद अंदर सुनाई नहीं दे रहा होगा भया तुम ज़रा दर्वाजे को धक्का देखकर देखो अरे यह दर्वाजा तो पहले से खुला है ऐसा कैसे हो सकता है? चलो हम अंदर जाकर देखते हैं यहां कोई है क्या? घर में कोई है क्या? यह देखो यह एक और दर्वाजा है चलो हम वहाँ जाकर देखते हैं शायद इस कवरे में जरूर कोई हो भया देखो यह दर्वाजा तो बंध हो गया हवा से बंद हो गया होगा अरे यहाँ पर तो एक और दर्वाजा है चलो उस दर्वाजे को भी हम खोल कर देखते हैं इस कमरे में भी कोई नहीं है भला इतने सारे कमरे किसके होंगे बाहा से तो एक छोटी सी जोपड़ी दिखाई दे रही थी लेकिन अंदर इतने सारे कमरे भाया जैसे जैसे हम अंदर की ओर जा रहे हैं तो बाहर के दर्वाजे बंद हो रहे हैं अब हम क्या करेंगे मुझे पार डल लग रहा है अब यहां तक हम आ गए हैं तो आगे भी देखते हैं शायद हमें किसी से मदद मिल जाए अरे यह किसके हसने की आवाज है हमें इस दर्वाजे को खोड़ कर देखना होगा यह दर्वाजा कितना बड़ा है भाईया यह तो कोई बहुत बड़ा राक्षस है अब हम क्या करेंगे चलो भागो हाँ मेरा हाथ पकड़ लो चलो भागो तुम लोग कहीं नहीं जा सकते अब यह दर्वासा मेरी मर्जी के बगैर नहीं खुल सकता जिवाक इन दोनों को पकड़ कर मेरे सामने लेकर आओ तुम हमारा कुछ नहीं कर सकते मेरे बाल गनेश अगर यहां आ गए तो तुम भाग जाओगे कौन बाल गनेश मुझसे ताकतवर कोई नहीं इन दोनों को बंदी बनाओ बुलाओ अपने गनेश को प्रभू हमारी रक्षा करना कौन हो तुम मैं ही हूँ गनेशा इन मासूम बच्चों को छोड़ दो तुम खुद इतने छोटे हो तुम भाला मेरा क्या बिगाड होगे सेवाक इसे में पकार कर लियाओ एक छोटा सा बच्चा तुमारे हाथ में आ रहा? ये बच्चा तो बहुत तेज है मालिक तुमारे इतने हिमात तयार हो जाओ मेरे साथ युद्ध करने के लिए गरेशा राक्षस से भी बहुत बड़े हो जाते हैं राक्षस समीन पर गर जाता है मेरे प्यार है तनिशा